उत्रखन के हरीद्वार लक्सर छेत्र के शाहपूर से भोगपूर मार्ग परिस्थित बान गंगा की पुलिया पर एक बड़ा हाथसा होने का मामला सामने आया है जहां खनन वाहनो से गिरी बाजरियों पर बाइक फिसल कर आर्मी वाहन के नीचे आने से दो व्यक्तियों की दर्दनाक मौथ हो गई इस हाथसे में भोगपूर की ओर से आ रहे एक बाइक पर सवार दो व्यक्ति सचिन सैनी की मौखे पर ही मौथ हो गई है वही बाइक पर सवार दूसरे व्यक्ती शक्ती और फुकार्तिक ने भी उपचार के लिए ले जाते वक्त अपना दम तोड़ दिया है वही मलतक सचन के पितावा ग्रामीडों ने बताया कि ये हाथसा खनन सामगरी से भरे वाहनों से गिर रही बाजरियों पर बाइक फिसलनी के कारण हुआ है वही मौके पर पहुँची भीकमपुर चौकी पुलिस ने मलतकों के शव को अपने कब से मिले कर पोस्ट माटम के लिए भिजवा दिया है और आर्मी की गारी को कब से मिले कर भीकमपुर चौकी में खड़ा करवा दिया है अब जैसे माटम कर दो अब जैसे माटम के गोड़ के शाथ में तो महां पता चला जाकर गाड़ी गाड़ी मिलेटी की गाड़ी मफशी भी ए और महां सब लाज्ट कूठा ली दोनों बोटी तो बोटी लड़के तोनों अख्वा गए ते लिए नग्साइड़ा ने उसका प्रेवेट जोब है और उसके साथ जो लड़का दूसरा था और पीड़डी में वह भी उसाथ समीदा पर कैसा लगया हो चारा वह बोनों बोटी जा रहते मेरे लड़के ना उसरे वाइक वाले सा लिप लिए सापर तक्षे लिए तो महां से बैठे तो महां जो पोई है ज चारी में वार आडी बोटी जो बख्र महां बज़ी पड़ी है और पत्थर है और पानी भी है सब गुष हां जो जो दो नेक सालों करो कि जजा रहते है है एक हर्टवर्ड की जीड़ी में और इप उसाथ जुए है जो प्रेग की जरी जुए है पानी बी दुए सभी कोष अब परसादन को क्या करना परसादना भी कुछ निसुत कह दिये और ना मिलेटिवाले कुछ कह रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं हो रही है, बस खाली तसलिफ दे रहे हैं, और सजीन जो मैं लड़का है, उसका तीन बच्चे हैं, एक बच्चा होने वाला है, दो बच्चे देखते रहे हैं, देखते रहे हैं, डीवी भारती समचार, नजर हर खबर पर